आप सब, मुझे उम्मीद है आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे। आपका स्वागत है मेरे चैनल Sumit Stock Magic में। तो आज हम बात करेंगे कोरोना 2.0 का इम्पैक्ट क्या हमारी Nifty पर पड़ेगा या बैंक Nifty पर पड़ेगा, क्या हमारा market crash होगा या नहीं होगा। ये काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं जो गूगल पर और यूट्यूब पर लगातार सर्च हो रहे हैं, बट इनका अभी तक आप लोगों को आंसर सही से नहीं मिल रहा। बट मैं अपनी तरफ से जितना बेस्ट होगा मैं आपको अपनी एनालिसिस के अकॉर्डिंग बताऊंगा कि Nifty 10,000 टच करेगी पहले या 20,000 के लिए जाएगी। तो बने रहो इस वीडियो में, और आपको ये वीडियो पसंद आती है ना तो इस वीडियो को लाइक करना और चैनल पर पहली बार हो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना, क्योंकि आपको एक बहुत बड़ा इसका प्लस पॉइंट मिलने वाला है। उस प्लस पॉइंट का नाम है, आप मेरा TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर लो open challenge के साथ, आपको मैं प्रॉफिटेबल Trder बनाऊंगा। और यूट्यूबर सिर्फ आपको दिखाएंगे खुद का प्रॉफिट कैसा है, पीएनएल भी नहीं दिखाएंगे, बस बताएंगे हवा में कि ये मैंने आज कमाया, जिस दिन लॉस होगा उस दिन वो वीडियो नहीं डालेंगे, पहली चीज़। बट आप लोग टेंशन मत लो, बिना रिस्क के, बिना इंट्राडे के मैं आपको डिलीवरी स्टॉक से ही काम करवाऊंगा। तो तैयार हो जाओ बस और सब्सक्राइब कर दो लाल बटन को प्रेस करके। देखो सबसे पहली बात आप लोग ये देखो कि मार्केट क्या है इस टाइम, कोरोना 2.0 चल रहा है। अभी देखो क्या होता है, पहले किसी को पता नहीं था, सडनली एक बड़ा क्रैश आ गया था। अगर आप मुझसे पहला क्वेश्चन पूछते हो क्या मार्केट फिर से लगातार क्रैश हो सकता है लंबा, जैसे पहले गया था 10,000 के आसपास जाएगा, तो मुझे बिल्कुल भी नहीं लग रहा। मतलब मुझे 90% ऐसे चांसेस लग रहे हैं कि ऑपरेटर मार्केट को इतना नीचे ला ही ला, अब नहीं लाएगा, क्योंकि वो क्या करता है ना, आप एक इतिहास उठा के देख लो इसकी हिस्ट्री स्टॉक मार्केट की, वो 8 या 10 साल में ऐसा मूवमेंट करता है। वो देखो हर्षद मेहता के बहाने हो जाए या फिर वो हमारे कोरोना के हो जाए, कोविड, ये सब एक देखो गेम होता है प्री प्लान। मुझसे पूछोगे मैं तो ऑपरेटर की सीधी सी भाषा में बोलता हूँ, लोगों को काटने के लिए आता है रिटेल को, जो वहीं पर लाके खड़ा कर देता है वो लॉन्ग टर्म वालों को, जो बेचारे 5-6 साल तक मेहनत करके एक स्टॉक में लगा के रखते हैं, वो एकदम से 5-10 साल में एक ऐसा काम करता है सडनली फॉल की म्यूचुअल फंड वगैरह सब हम लोगों के क्रैश होकर नीचे आ जाते हैं पूरा पोर्टफोलियो। तो अगर आप बोलोगे कि 10,000 कब आएगा, तो मैं आपको बता देता हूँ 10,000 का आपको लेवल अभी नहीं, लेकिन सडनली 8-10 साल बाद फिर से कोई वो बड़ा एक बहाना हो जाएगा कि कुछ क्रैश हो गया वगैरह वगैरह, मतलब कुछ ना कुछ ऐसा कहानी होगी जो वो फटाफट से वहाँ नीचे आएगा। बट मुझे अभी पता नहीं क्यों ऐसा नहीं लग रहा कि अब क्रैश होने के इसके चांसेस है कोविड की वजह से, क्योंकि देखो कोविड की 2.0 की इसकी लहर चल रही है, मानता हूँ ठीक है, लेकिन वैक्सीन वगैरह आ गई ना, पहली चीज़ आप खुद नोटिस करना, केसेस हैं मानता हूँ, बट डेथ रेट भी अब हमारा कम हुआ है। बट देखो लॉकडाउन की न्यूज़ आएगी, उससे क्या होगा, मार्केट में एक सडनली प्रेशर तो बनेगा, लेकिन प्रेशर ये नहीं बनेगा कि वो 10,000 आ जाएगा, वो 12,000 से ऊपर रहने, रहना है अपनी तरफ से, पूरा कोशिश करेगा तो 1000-1500 यहाँ से टूट सकता है। अब इस केस में आपको क्या करना है, सेकंड क्वेश्चन आप लोगों का कि हमारे पास पोर्टफोलियो है उसका क्या करना है। देखो जिसका लॉन्ग टर्म के अकॉर्डिंग है, 1 से 2 साल के, वो, वो इसे होल्ड रखो बिना किसी दिक्कत के आराम से। बट जो शॉर्ट टर्म वाले हैं, जो शॉर्ट टर्म में गेन चाहते हैं, वो लोग अगर चाहे तो क्या करें, अपनी प्रॉफिट में हो तो प्रॉफिट बुक कर लें आप लोग एक बार 70-80% अगर प्रॉफिट बुक कर लोगे ना तो आपको मलाल नहीं होगा कि आपने इतना अच्छा रिटर्न कमाया उसके बाद आपको पैसा नहीं मिला, ठीक है। तो आप लोग अपना प्रॉफिट बुक करना सीखो, क्योंकि जब तक आप मार्केट में प्रॉफिट बुक नहीं करोगे आपका कोई फ़ायदा नहीं है मार्केट में काम करने का। और अगर लॉस में तो हल्का बहुत लॉस लेकर भी निकल सकते हो, हल्का बहुत, ये नहीं कि भाई पूरा ही होल्डिंग काट दो। लॉन्ग टर्म क्या हो तो बिल्कुल हाथ लगाने की ज़रूरत नहीं है। बट मुझे ऐसा लग रहा है कि हमारा मार्केट यहाँ से ऊपर भागेगा। अब बोलोगे, बहुत सारे लोग बोलेंगे तो पागल हो गया। देखो पागल होने की बात नहीं है, बट मुझे ऐसा लग रहा है मार्केट इस लेवल में कंसोलिडेट हो रहा है काफ़ी टाइम से। मुझे ऐसा लग रहा है ऑपरेटर क्या करता है, देखो ऑपरेटर का सीधा से गेम बताता हूँ। ऑपरेटर वो करता है जो नब्बे परसेंट लोग नहीं करते। सीधी सी बात है, उसे सब चीज़ पता होती है, लोगों के स्टॉप लॉस वगैरह बहुत उसे नॉलेज होती है कि उसे मार्केट को लेकर कहाँ जाना है। अगर आप लोग सोच रहे होगे कि भैया बारह हज़ार आएगा तो आप लोग क्या करोगे, फ्यूचर जाकर शॉर्ट करोगे, स्टॉकों को शॉर्ट करना चालू करोगे। भैया जब आप सब लोगों को पता होगा कि मार्केट में नब्बे परसेंट ये चीज़ होने वाली है लोगों को, तो फिर गवाएगा कौन पैसा, और जब कोई गवाएगा नहीं तो किसी का प्रॉफिट क्यों होगा। तो ऑपरेटर को सब चीज़ मैनेज करनी पड़ती है। तो देखो मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि आपका Nifty यहाँ से हज़ार पंद्रह सौ पॉइंट ऊपर चढ़ने के लिए तैयार हो रहा है उल्टा, यानी कि यहाँ से मुझे ऐसा लग रहा है और रॉकेट बनेगा ऊपर की तरफ, तेज़ी आ सकती है एक अच्छी खासी। बट उससे पहले कह सकते हैं हल्की सी गिरावट आप लोगों को दिख ही रही है अभी, पंद्रह हज़ार दो सौ से लगातार गिरता जा रहा है, फिर ऊपर जाता है, फिर गिरता है, एक रेंज बाउंड हो गया है मार्केट। आप लोग देख सकते हो एक रेंज में फंस रहा है काफ़ी टाइम से। तो देखो जब तक इस रेंज को ऊपर की तरफ ना तोड़े आप लोग इसे बाय मत करना कुछ भी। अगर आप लोग जा रहे हो तो इसमें बाइंग इसके ऊपर बनाना आप लोग। और अगर आपको इसका जानना है कि इसका किस नीचे आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट से नीचे है, तो आप कोशिश करना कि जैसे ही अगर ये आपका चौदह हज़ार दो सौ को टच कर दे तो उसके नीचे सेलिंग प्रेशर आ सकता है। तो आप लोग मेरे अकॉर्डिंग वहाँ पर अपनी पोजीशंस जो आपकी पड़ी हैं उन्हें एग्जिट कर सकते हैं। बट जब तक ये अभी इस रेंज में है, इसके बाद ये ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देगा मुझे जो लग रहा है, ठीक है। बाकी कमेंट सेक्शन में आप लोग भी बताओ आप लोगों की क्या राय है, आप लोगों को क्या लगता है कोविड टू पॉइंट जीरो का इसका जो लहर है उसके अकॉर्डिंग क्या होगा, मार्केट फिर से आपको नीचे क्रैश मारेगा या फिर ऊपर ही जाएगा या फिर इसी लेवल पर घूमता रहेगा। तो मैं अगर आप लोगों से बोलूँ, मुझे जो लगता है पर्सनली, देखो मैं गलत भी हो सकता हूँ सही भी हो सकता हूँ, बट मुझे ऐसा लगता है कि मार्केट यहाँ से लोगों का बेवकूफ़ बनाएगा, लोगों के स्टॉप लॉस उड़ाएगा। जो लोग इसे शॉर्ट सेल मतलब करेंगे, मार्केट में अपनी पोजीशन सेल साइड बनाएंगे, वो उन्हें काटता हुआ लॉन्ग पोजीशन बनाता हुआ ऑपरेटर उन्हें ले जाएगा ऊपर। जैसे कि पहले आपका ग्यारह हज़ार पाँच सौ से आप लोग कह रहे थे Nifty दस हज़ार आएगा, उस टाइम पे मैंने अपने TELEGRAM चैनल पे बता दिया था कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। मुझे उसी टाइम महसूस हो गया था कि मार्केट ऊपर भागेगा और मार्केट ने वहाँ से तीन चार हज़ार की एक अच्छी खासी मूवमेंट दी, बट काफ़ी सारे लोग नहीं पहचान पाए कि क्या हुआ था ये। बट अगर आप मुझसे पूछोगे कि ये वाला लेवल कब आएगा दस से बारह हज़ार वाला Nifty, तो अभी तो मुझे लग नहीं रहा। मुझे लग रहा है दस साल बाद फिर कुछ चमत्कार होगा, जैसे अब तक हर बार होता है, कुछ ना कुछ बहाना देखो होता है, उसके अकॉर्डिंग आएगा। और आप लोगों को मैं बोल रहा हूँ ओपन चैलेंज दे रहा हूँ, अगर आप लोगों को भी प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना है ना मार्केट में बिना रिस्क के स्विंग ट्रेडिंग पोजिशनल स्टॉक लेने हैं, तो Sumit stock magic Telegram channel को जाकर ज्वाइन कर लो। आप लोग इससे जाकर टेलीग्राम पर जाओ, फ्री है बिल्कुल मेरी तरफ से कि आप लोग फ्री में जाकर, मैं यहाँ पर कुछ भी इंपॉर्टेंट होता है पोजिशनल स्विंग यहाँ पर अपनी कॉल्स वगैरह प्रोवाइड करता हूँ, तो आप लोग भी जाकर इसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी। और अगर वहाँ से नहीं मिलती तो आप लोग टेलीग्राम पर सर्च करें, Sumit Stock Magic और ज्वाइन कर लें। आपको यहाँ से अच्छा खासा प्रॉफिट होगा। open challenge के साथ आप एक से दो तीन दिन के अंदर पाँच दस परसेंट बिना रिस्क के कमाएंगे। अब आप देखो Nifty फिफ्टी मानते हो मार्केट इसके ऊपर पूरा डिपेंड है या बैंक Nifty, तो देखो अभी काफ़ी टाइम से एक रेंज में चल रहा है मार्केट हमारा। देखो फरवरी से चल रहा है लगातार, एक तेज़ी आई थी उसके बाद से देखो एक इसमें इस दिशा में घूम रहा है अपना। तो अभी कोविड 2.0 का चल रहा है, बट उसके बाद भी देखो कुछ इतना कुछ खास अभी तक हुआ नहीं। अगर एक हल्का सा मूव आ गया तो 14,500 की फिर से आ सकती है एक मूव, एक नीचे की तरफ एक फॉल। बट समझ रहे हो ना, ये जब तक इस रेंज को नहीं ब्रेक करेगा अच्छा खासा, मैंने आपको बता दिया चौदह दो सौ के नीचे नहीं निकलेगा, काफ़ी अच्छा फ्यूचर में वॉल्यूम के साथ, और इसके ऊपर नहीं निकलेगा आपका। तो जब तक आप इसमें कुछ भी मत करो, अभी रेंज में होना मार्केट। अब काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि सर हमारे पास फंड पड़ा है और हम मार्केट को देखे बिना नहीं रह सकते, मतलब बिना ट्रेडिंग करे। तो मैं उन लोगों को सजेस्ट करूंगा open challenge के साथ मेरे TELEGRAM चैनल ज्वाइन कर लो। कैसा भी मार्केट हो, क्रैश हो, भूकंप आ जाए, बाढ़ आ जाए, मैं अपने टेलीग्राम पे आपको अपनी तरफ से जो बेस्ट होंगे ना पाँच दस परसेंट वाले स्टॉक दूंगा। पहला काम वो कर लो। दूसरा, आप स्टॉक पी वाले वो पकड़ो स्टॉक जिनका पी दस से नीचे हो, उन्हें जाकर बाय कर सकते हो। वो कैसा भी मार्केट हो, आपके इतने स्टॉक नहीं फॉल होंगे, चाहे मार्केट पूरा आपका पिट भी जाए उसके बाद भी वो आपके स्टॉक भागेंगे। और हाँ, आप क्या करो, अगर आपको डर लग रहा है ऐसे ऐसी कंडीशन है मार्केट में, तो आप लोग अपनी कैपिटल का टेन परसेंट कैपिटल से काम करें। अगर आपकी कैपिटल एक लाख है तो दस हज़ार से करिए, अगर आप लोगों को डर लग रहा है कि market crash होगा या नहीं होगा। अभी बैंक Nifty को भी आप लोग देखिए, बैंक Nifty में भी लगातार बहुत शानदार तेज़ी आई है। तो कह सकते हो अगर बैंक Nifty एक यहाँ से आ सकता है तो लास्ट इस जोन तक आ सकता है, अगर क्रैश भी हुआ तीस हज़ार। और अगर उसके बाद भी एक बहुत फास्ट आ गया, देखो बारह हज़ार Nifty आ गया, तो फिर तो पच्चीस हज़ार भी इसका टच होता हुआ आप लोगों को दिखेगा। बट उसकी पॉसिबिलिटी मुझे कम लग रही है मार्केट के अंदर, क्योंकि इतना कुछ इंपैक्ट होना नहीं है, जो होना था वो हो गया। और एक फ-, नीचे की तरफ सडन फॉल आएगा तो वो बहुत तेज़ रिकवरी भी मार देगा, क्योंकि आप लोगों को लगेगा फॉल आ गया, प्रेशर आ गया दोबारा से, भैया वो पचहत्तर सौ वाला बहुत तेज़ी से नीचे आ जाएगा। ऐसा कुछ भी नहीं होगा, आप लोगों से माल छीनेगा ऑपरेटर, फिर से ऊपर घुमा देगा मार्केट। ये मेरे पॉइंट ऑफ व्यू, आप लोगों के क्या पॉइंट ऑफ व्यू आप लोग भी कमेंट सेक्शन में बताएं, क्या Nifty दस हज़ार जाएगा या ऊपर की तरफ निकलेगा, आप लोग भी बताएं। और आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, और आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना। Thank you, जय हिंद।